तो क्या आप लोग भी अपने दोस्तों को रील शेयर कर करके बोर हो चुके हैं? Let's create our own sharing feature, वो भी अपने एंड्रॉयड एप्लीकेशन के अंदर। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। Coming to the next big thing, आप लोगों ने ये चीज यूट्यूब के अंदर तो गौर किया होगा कि आप लोग जब भी शेयर बटन पर क्लिक करते हैं तो वहां पर नीचे से एक बॉक्स निकल के आता है और उसके अंदर बहुत सारा एप्लीकेशन बना रहता है। वो क्या कहता है कि मेरे थ्रू शेयर कर लो, यानी कि व्हाट्सअप रहता है वो कहता है मेरे थ्रू शेयर कर लो, फेसबुक रहता है वो कहता है मेरे थ्रू शेयर कर लो, मैसेज रहता है मैसेज कहता है मेरे थ्रू शेयर कर लो। तो आप मान लीजिए व्हाट्सअप पर क्लिक करते हैं तो आप लोग अपने कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट करते हो और वहां पर आप लिंक भेज देते हैं। तो कुछ उसी तरीके का फीचर हम लोग कैसे एनेबल कर सकते हैं अपने एप्लीकेशन के अंदर कि हम लोग जैसे ही शेयर बटन पर क्लिक करें तो उसी तरीके से जो जो ऐप उसको शेयर करने के लायक हो वो आए और उसके थ्रू आप लोग शेयर कर सकें। तो देखेंगे आज की इस वीडियो के अंदर कि कैसे हम लोग शेयर ऑप्शन को एनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग को अपना एंड्रॉयड स्टूडियो ओपन कर लेना होगा। एंड्रॉयड स्टूडियो ओपन करने के बाद यहाँ पर हम लोग चैट वाला जो हमारा क्लास है या फिर जावा फाइल है उसको ओपन करेंगे। चैट फाइल के अंदर क्या पड़ा हुआ है, चैट फाइल के अंदर हमारा जितना भी कोड रिसाइकलर व्यू से रिलेटेड है वो सारा यहाँ पर पड़ा हुआ है। तो यहाँ पर ही हम लोग को शेयर बटन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो शेयर बटन कहां पर है मैं आप लोगों को लेआउट के अंदर दिखाता हूं। तो यहां पर चैट रिसाइकलर को ओपन करते हैं। तो यहां पर देखिए ये एक शेयर बटन है। हम लोग चाहते हैं कि इस पर जैसे ही क्लिक हो तो यहां पर जो पूरा ट्वीट है उसको शेयर करने का ऑप्शन आ जाए, यानी कि उसके लिए अगर व्हाट्सएप शेयर कर सकते हैं तो व्हाट्सएप शेयर करें, मैसेज कर सकता है मैसेज करें, फिर फेसबुक शेयर कर सकता है तो फेसबुक शेयर करें। तो यहाँ पर वो सारा एप्लीकेशन ओपन हो जाए। तो यहाँ पर हम लोग को सबसे पहले क्या करना होगा, ये जो शेयर बटन है इस पर क्लिक करेंगे हम लोग और यहाँ पर इसके आईडी को चेंज करें कर देंगे शेयर शेयर। तो यहाँ पर मैंने चेंज कर दिया उसको, यहाँ पर रिफैक्टर भी कर देते हैं। उसके बाद चैट डॉट जावा फाइल जो हमारा है उसको हम लोग ओपन करते हैं और यहाँ पर ध्यान रखिए व्यू होल्डर वाले क्लास के अंदर हम लोग इसका एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं। ऑब्जेक्ट यानी कि क्या, हम लोग आईडी के थ्रू इसको कॉल करते हैं। तो यहाँ पर आते हैं, वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं पब्लिक। बाय the way यहाँ पर ये इमेज व्यू ही है तो यहाँ पर लाइक बीटीएन जहाँ पर है वहाँ पर ही शेयर को भी बना लेते हैं। और उसके बाद हम लोग आईडी के थ्रू इसको एक्सेस करने का कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर share is equals to item view dot find view by id r dot id dot और हमारा क्या है यहाँ पर शेयर। तो यहाँ पर हम लोगों ने वेरिएबल क्रिएट कर लिया शेयर। अब हम लोग यहाँ पर इसके अंदर एक्सेस कर सकते हैं, ऑन बाइंड व्यू होल्डर के अंदर एक्सेस कर सकते हैं। तो इसके पिछले वीडियो के अंदर हम लोगों ने देखा था कि हम लोग कैसे यहाँ पर लाइक्स के नंबर को बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर वही चीज़ यहाँ पर हम लोग का कोड लिखा हुआ है। तो मैं अगर इसको एक्सपैंड करूँ तो कुछ इस तरीके का देखने को मिला है। यहाँ पर मिनिमाइज कर देता हूँ। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट लाइन पर आकर के कोड लिखेंगे शेयर के लिए। तो यहाँ पर हम लोग चाहेंगे कि जैसे ही शेयर बटन पर क्लिक हो तो यहाँ पर holder dot share dot add add event listener, तो उसमें होता था क्या बोलते हैं जावास्क्रिप्ट के अंदर set on click listener new view on click listener. तो यहाँ पर हम लोग का पूरा जो कोड है वो क्रिएट हो चुका है। तो यहाँ पर ऑन क्लिक जो मेथड है इसके अंदर हम लोग अपना सारा लॉजिक लिखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले हैं कि हम लोग जो भी चीज़ सेंड करना चाहते हैं उसको क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग सेंड क्या करना चाहते हैं, मैसेज। तो यहाँ पर एक स्ट्रिंग बनाते हैं हम लोग, स्ट्रिंग सेंड टेक्स्ट, और इसके अंदर हम लोग अपने पूरा जो यहाँ पर मैसेज है उसको क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर सेंड टेक्स्ट इसको नहीं करते, यहाँ पर कर देते हैं हम लोग आ, क्या टेक्स्ट टू सेंड सेंड, ठीक है। तो यहाँ पर इसके अंदर हम लोग पूरा मैसेज क्रिएट करने वाले हैं जो कि हम लोग दूसरे ऐप के थ्रू सेंड करेंगे। तो यहाँ पर नेम, तो हम लोग नेम भेजेंगे एक, और नेम के अंदर हम लोग को नेम को गेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या हम लोगों ने गेट कर रखा है नेम पहले से, तो यहाँ पर नहीं गेट कर रखा है, तो सी डॉट गेट नेम, तो इसके थ्रू हम लोग को नेम मिल जाएगा। और उसके बाद हम लोग चाहेंगे कि एक लाइन जंप हो जाए, अब नेक्स्ट लाइन में वो आए, तो यहाँ पर बैक स्लैश और एन, और उसके बाद यहाँ पर वापस से प्लस करेंगे हम लोग, और यहाँ पर हम लोग अब बताएंगे कि ये हमारा मैसेज है, जो भी मैसेज हमारा M E double S A G E message, और यहाँ पर एक कोलन देंगे, गैप देंगे, और फिर प्लस, और यहाँ पर सी डॉट गेट मैसेज। तो यहाँ पर जिस भी बटन पर क्लिक होगा, जो भी मैसेज के शेयर बटन पर क्लिक होगा, तो उसी हिसाब से हम लोग का सबसे पहले जो यूज़र है, इसको लिखने वाला, ये ट्वीट करने वाला जो यूज़र है उसका नाम आएगा, और उसके बाद यहाँ पर जो मैसेज है वो आएगा। तो यहाँ पर एक स्ट्रिंग के अंदर जो कि हमारा टेक्स्ट टू सेंड के अंदर है वो सारा सेव हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग को एक इंटेंट क्रिएट करना होगा। इंटेंट इन द सेंस यानी कि यहाँ पर नीचे से जो बॉक्स निकल के आता है ना, जिसके अंदर बहुत सारा एप्लीकेशन रहता है, तो उसी को क्रिएट करना होता है। यहाँ पर इंटेंट, यहाँ पर सेंड इंटेंट, और यहाँ पर इसको हम लोग इंपोर्ट कर लेते हैं। First of all send intent is equals to यहाँ पर न्यू इंटेंट, और न्यू इंटेंट के अंदर हम लोग को बताना पड़ेगा कि हम लोग किस तरीके का इंटेंट क्रिएट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम लोग सेंड के लिए चाहते हैं, सेंड के लिए कौन कौन एप्लीकेशन एलिजिबल है वो सारा निकल के आओ। तो यहाँ पर इंटेंट डॉट एक्शन सेंड, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने एक इंटेंट क्रिएट करना है, कैसा इंटेंट क्रिएट करना है, क्या क्या एप्लीकेशन चाहिए जो सेंड कर सके। उसके बाद send intent dot send dot set type type, तो यहाँ पर हम लोग को बताना पड़ेगा कि हम लोग किस टाइप का चीज़ यहाँ पर सेंड करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम लोग टेक्स्ट सेंड करना चाहते हैं, तो text slash plain, plain text हम लोग यहाँ पर सेंड करना चाहते हैं, तो हम लोगों ने बता दिया। तो यहाँ पर हम लोग क्या चीज़ सेंड करना चाहते हैं वो हम लोग बता रहे हैं, और हम लोग किस तरह का इंटेंट चाहिए, सेंड करने वाला इंटेंट यहाँ पर हम लोग को चाहिए। अब उसके बाद यहाँ पर सेंड इंटेंट, अब हम लोग को भेजना भी तो पड़ेगा कि क्या चीज़ हम लोग भेज रहे हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, send intent dot put extra, put extra के अंदर ही हम लोग अपना जो मैसेज है वो भेजेंगे। तो यहाँ पर intent dot extra underscore text, अब यहाँ पर हम लोग का जो मैसेज है वो अब हम लोग यहाँ पर भेजेंगे। यानी कि जब भी एक इंटेंट क्रिएट हो और एप्लीकेशन के ऊपर आप लोग जब भी क्लिक करें तो उसको वो मैसेज मिल जाए जो कि हम लोग सेंड करना चाहते हैं। तो यहाँ पर टेक्स्ट टू सेंड, यहाँ पर जो हमारा मैसेज वाला वेरिएबल था वो हम लोग ने यहाँ पर भेज दिया है। अब उसके बाद हम लोग क्या करना है, अब उसको एक्चुअल में क्रिएट करना था। यहाँ पर intent share intent is equals to intent dot create chooser और यहाँ पर सेंड इंटेंट, जो कि हम लोग का यहाँ पर सेंड इंटेंट हम लोगों ने ऊपर में क्रिएट किया है, सेंड इंटेंट, और उसके बाद यहाँ पर हम लोग एक हेडिंग देंगे। तो आप लोगों ने एक चीज़ ध्यान दिया होगा कि जैसे आप लोग शेयर बटन पर क्लिक करते हैं तो ऊपर में हेडिंग आता है शेयर वाया, या कुछ आप लोग जो भी इंटेंट देना चाहें, मतलब हेडिंग देना चाहें वो दे सकते हैं। तो यहाँ पर शेयर वाया, शेयर वाया, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम लोग का क्या होगा कि आप लोग जैसे उस बटन पर क्लिक करेंगे तो ये इंटेंट क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। अब अब एक चेक लगाते हैं हम लोग यहाँ पर, if share intent dot resolve activity context, हम लोग कॉन्टेक्स्ट बताना होगा, context dot get package manager not is equals to null, not is equals to null, ये क्या हुआ, not is equals to null, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, वो जो एक्टिविटी है उसको स्टार्ट करेंगे। तो context dot start activity, activity T Y activity, और यहाँ पर शेयर इंटेंट को हम लोग यहाँ पर भेज देंगे। तो यहाँ पर हम लोग का पूरा कोड हो चुका है। अब हम लोग यहाँ पर इसको रन करके देखते हैं कि ये काम भी कर रहा है या फिर नहीं। तो देखिए यहाँ पर हम लोग का एप्लीकेशन सक्सेसफुली स्टार्ट तो हो चुका है। अब हम लोग यहाँ पर शेयर बटन पर एक बार क्लिक करके देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर नीचे में बहुत सारा ऑप्शन हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर देखिए शेयर का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पर देखिए हम लोग का मैसेज आ रहा है, नेम जो नाम है, मैसेज बिल्डिंग इमेजिनेशन। तो यहाँ पर वो जो हम लोगों ने यहाँ पर टेक्स्ट क्रिएट किया था वो दिखा रहा है। हम लोग यहाँ पर मैसेज पर सेंड करें तो हम लोग यहाँ पर इसको सेंड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम ये जो ये तो एमुलेटर है, इसके अंदर सारा एप्लीकेशन डला हुआ नहीं है, लेकिन एक्चुअल फ़ोन के अंदर, स्मार्टफोन के अंदर आप लोग करेंगे तो आप लोगों का जो भी एप्लीकेशन रहेगा, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक, तो वहाँ वहाँ पर वो सारा आप लोग को शो होगा। तो यहाँ पर मैं जल्दी से समराइज़ कर देता हूँ क्या करना है। आप लोगों को सबसे पहले वो मैसेज क्रिएट करना है जो कि आप लोग सेंड करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को बताना है किस तरह का इंटेंट आप लोग को चाहिए। तो यहाँ पर हम लोग को सेंड वाला इंटेंट चाहिए। उसके बाद आप लोगों को बताना है कि हम आप लोग क्या मैसेज सेंड करें। तो यहाँ पर हम लोग प्लेन प्लेन टेक्स्ट सेंड करें तो वो बता दिया हम लोगों ने। उसके बाद यहाँ पर पुट एक्स्ट्रा की मदद से जो टेक्स्ट है वो हम लोग दूसरे एप्लीकेशन के अंदर पहुँचा रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पर देखिए intent share intent create chooser, और इसके अंदर जो सेंड इंटेंट हम लोग ने क्रिएट किया वो, और यहाँ पर आप लोग को टाइटल आपका देना है। उसके बाद यहाँ पर हम लोग चेक कर रहे हैं कि ये एक्चुअली में क्रिएट होने लायक है भी नहीं, यहाँ पर कोई पैकेज मैनेजर जो है वो अवेलेबल है भी नहीं, है भी या फिर नहीं। तो यहाँ पर अगर नॉट नल रहता है, कोई भी रहता है अगर, तो यहाँ पर हम लोग उसी कॉन्टेक्स्ट में यानी कि उस पेज के रेस्पेक्ट में यहाँ पर एक इंटेंट जो है वो क्रिएट कर देंगे। और क्रिएट करते टाइम हम लोग क्या भेजेंगे, यहाँ पर शेयर इंटेंट कुछ भेजेंगे। तो यहाँ पर होगा क्या कि कुछ इस तरीके से आप लोग जैसे ही जब भी शेयर बटन पर क्लिक करेंगे तो वो वाला मैसेज ले लेगा और उस मैसेज को आप लोग किसी भी एप्लीकेशन के थ्रू शेयर कर पाएंगे। तो आज की वीडियो से इतना, मिलते हैं इसके नेक्स्ट वाले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय।